हेलो दोस्तों, वेल मेरा नाम है आलोक रंजन सिंह और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, Public Examination Bill 2024। Recently union government ने लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया है, तो इसमें 10 साल से ज़्यादा तक की सज़ा हो सकती है और 1 करोड़ से भी ज़्यादा तक का आपको पनिशमेंट दिया जा सकता है। तो जानेंगे इस पूरे Public Examination Bill की लॉ में ये क्यों लाया गया, क्यों ये इतना ज़रूरी था और क्या-क्या पनिशमेंट हो सकते हैं, सब कुछ आज के इस वीडियो में क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा मैं। तो हम बात करें पूरे देश भर में सरकारी नौकरियों की, हम मेनली बात कर रहे हैं, ठीक है, गवर्नमेंट एग्जाम्स की बात कर रहे हैं। तो आप ये देख सकते हो ये पिछले 5 सालों का डेटा है। ये डेटा हमें ये समझने में मदद करेगा कि आखिर ये Public Examination Bill ज़रूरी क्यों था। तो देखिए, सेंट्रल लेवल पे कोई भी इस तरह के बिल नहीं है और आप यहाँ देखो तो पिछले 5 सालों में सबसे ज़्यादा एग्ज़ाम, अ, 7 एग्ज़ाम्स के पेपर लीक हुए हैं राजस्थान में, और इससे कितने कैंडिडेट्स, कितने एस्पिरेंट इम्पैक्ट हुए हैं, 38,41,000, एक बहुत बड़ी जनसंख्या, अड़तीस हज़ार एक, थोड़ी अड़तीस लाख इकतालीस हज़ार जनसंख्या, इतनी कैंडिडेट्स इससे इम्पैक्ट हुए हैं। हालांकि नॉर्मली आप सुनते हो कि, अ, या फिर, अ, आपको ज़्यादातर वा-, वायरल वीडियोस वगैरह, पिक्चर वगैरह मिलते हैं कि, अ, बिहार में पेपर बहुत ज़्यादा लीक होते हैं, लेकिन आप यहाँ पे आप देखोगे इस, इस डेटा को तो पूरे देश भर में पेपर लीक के खबरें हैं। मध्य प्रदेश में देखिए 5 पेपर लीक हुए पिछले 5 सालों में, 1,64,000 कैंडिडेट्स इम्पैक्ट हुए। तेलंगाना में देखिए, साउथ में हम बात कर रहे हैं, 5 पेपर लीक हुए हैं जिसमें कि छः लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड कैंडिडेट्स जो हैं वो इम्पैक्ट हुए हैं इससे, ठीक है। तो हर जगह आप देख सकते हो पेपर लीक की पूरी खबरें आप यहाँ पे, अ, देख सकते हो। गुजरात, मध्य प्रदेश, झार-, झारखंड, उड़ीसा, तो पूरे देश भर में पेपर लीक एक बहुत ही कॉमन फिनोमेना बन गया है गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स में, जिससे कि जो युवा पीढ़ी है उसका टाइम वेस्ट होने होता है, उसके साथ वो कोई एग्ज़ाम देने वाला होता है, वो अंडर एज होता है और ये एग्ज़ाम्स के डेट इतने आगे बढ़ते जाते हैं कि उसके साथ ही, अ, बढ़ने से वो पर्सन, वो कैंडिडेट ओवर एज हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती हैं कैंडिडेट्स को, अ, इस, अ, गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स में पेपर लीक, चीटिंग वगैरह होने के, यानी अनफेयर मीन्स के।
अब आप यही देखो तो पब्लिक एग्जामिनेशन में प्रिवेंशन ऑफ अनफेयर मीन्स यहाँ पे कहा गया है। Public examination prevention of unfair means bill 2024। अब यहाँ पे ये डिफाइन करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि आखिर हम तो जानते हैं कि आ, क्या गलत होता है, एग्जामिनेशन में क्या गलत हो सकता है, ठीक है, लेकिन उसको जब डिफाइंड नहीं होगा तो पर्टिकुलरली कैसे उसे पनिशमेंट दिया जा सकता है कि हाँ इस इसने ये गलती की है तो इसके लिए कैसे सज़ा डिसाइड होगी। तो यहाँ पे सरकार ने बिल्कुल यहाँ पे डिफाइन कर रखा है कि अनफेयर मीन्स क्या होगा, यानी कि एग्जामिनेशन में गलती क्या क्या हो सकती है, कैसे हो सकती है, ठीक है। तो पहली तो बात यहाँ पे यही कही गई है कि एग्जामिनेशन सेंटर के अलावा अगर किसी दूसरे जगह पे एग्जामिनेशन दिया जा रहा है, यानी कि एग्जामिनेशन सेंटर कहीं ए जगह पे अलॉट हुआ है और कोई ए जगह के को छोड़ के ये आगे बाहर में कहीं पे यहाँ पे एग्जामिनेशन दे रहा है, या फिर कहीं कहीं पे, पे लोग पेपर मंगवा लेते हैं, कहीं पे घर पे एग्जामिनेशन कहीं पे हो जाता है, ठीक है, तो काफ़ी कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे है। तो इसलिए ये पब्लिक एग्जामिनेशन जो है एग्जामिनेशन सेंटर पे दिया जाना चाहिए, ये एक यहाँ पे रखा गया है। फिर है कि ये जब Public Examination Bill है, ये जब पास हो जाएगा, यानी कि अभी लोकसभा में आया है, फिर राज्यसभा में पास होगा, फिर इसे प्रेसिडेंट का एसेंट मिलेगा, तो ये जाकर एक एक्ट बन जाएगा। और जब ये एक्ट बन जाएगा तो ये कॉग्निजिबल एक्ट होगा, नॉन बेलेबल एक्ट होगा, नॉन कंपाउंडेबल एक्ट होगा। समझ रहे हो बात? अब इन वर्ड्स को समझो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कॉग्निजिबल यानी कि बिल्कुल सीरियस क्राइम इसको माना जाएगा, या इसमें अनफेयर मीन्स का मतलब कि अगर आपने कुछ गलती की है एग्जामिनेशन में तो वो एक सीरियस क्राइम है, सीरियस क्राइम के तौर पर ट्रीट किया जाएगा, कोई नॉर्मल नहीं। नॉन बेलेबल यानी कि इसमें अगर आप पुलिस अरेस्ट करती है तो आपको बेल नहीं होगा। और फिर नॉन कंपाउंडेबल यानी कि ती, मिनिमम तीन साल की सज़ा तो आपको होगी ही होगी। तो ये टर्म्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो गवर्नमेंट ने इसमें डाला है, याद रखिएगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ ये भी है कि अगर किसी के बिना नॉलेज के बगैर ये चीज़ हुआ है तो और वो ये प्रूफ कर सकता है कि नहीं मैं इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट मेरा नहीं है, ठीक है, तो वो ये चीज़ें प्रूफ करके अपना हट सकता है, वो कोई लायबल नहीं होगा। समझ रहे हो बात?
फिर ये तो है कि एग्जामिनेशन में मेल प्रैक्टिसेस से बहुत ज़्यादा लॉस किन्हें होता है, तो यूथ को, जो यंग है, जो यंग माइंड्स है, क्योंकि ये जब एग्जामिनेशन में इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं तो एग्ज़ाम को डिले कर दिया जाता है, एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया जाता है, जिससे कि टाइम बढ़ता जाता है, फिर चीटिंग होता है, फिर उस उस टाइम को बढ़ा दिया जाता है। इससे क्या होता है, इससे इम्पैक्ट होता है prospects of millions of young minds. उसके बाद में सरकार ने ये भी कहा है कि हम ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी इसमें मेंटेन किया जाएगा, फेयरनेस होगी, क्रेडिबिलिटी होगी पब्लिक एग्जामिनेशन सिस्टम की। ठीक है, ये क्रेडिबिलिटी होनी बहुत ज़रूरी है। अब इसमें आप या तो इंडिविजुअल्स हो या फिर पूरे ऑर्गेनाइज ग्रुप्स हो, पूरा एक ग्रुप के तौर पर चीटिंग वगैरह कर रहा है, एग्जामिनेशन में करवा रहा है, आपको पता ही होगा कई सारे मिल के ऐसे करते हैं। फिर इंस्टीट्यूशंस भी करवाते हैं, डायरेक्ट इंस्टीट्यूशन ही इन्वॉल्व होते हैं कि हमारे बच्च हमारे बच्चों को आ, पास करवा दो, इतना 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 पैसा वो अपने बच्चों से ले लेते हैं। तो उन सबको बिल्कुल ही कुछ पैसों के लिए या रॉन्ग गेन्स के लिए ये ले लेते हैं, तो ये सब भी अपराध है। फिर आप देखो तो जो कैंडिडेट्स, यानी कि अगर किसी एग्ज़ामिनेशन में कोई अथॉरिटी या फिर एग्ज़ामिनेशन सेंटर सर्विस प्रोवाइडर ही उसमें इन्वॉल्व है चीटिंग कराने में या अधिक कराने में, तो वहाँ के कैंडिडेट्स को उसमें कुछ नहीं किया जाएगा, कैंडिडेट्स बिल्कुल इसके लिए लायबल नहीं होंगे। ठीक है, क्योंकि उन, उन्होंने तो किया नहीं, वो तो बस एग्जामिनेशन दे रहे हैं। ठीक है, उसके बाद आप कहोगे कि ठीक है, Public Examination Bill क्या आता है Public Examination Bill के अंतर्गत, तो देखिए इसके अंदर यूपीएससी आता है, फिर एसएससी आ, आ जाएगा आपका, RRB railway recruitment board, institute of banking personnel selection यानी कि IBPS, ministry of department of central government, इसके अंडर कोई एग्जामिनेशन लिया जा रहा है, फिर एनटीए है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, या दूसरे अथॉरिटीज़ ऐसे हैं जिसको सेंटर ने नोटिफाई कर रखा है और उसका एग्जामिनेशन हो रहा है, उस एग्जामिनेशन में इस ये अनफेयर प्रैक्टिसेस किए जा रहे हैं, तो वो उस वो भी क्राइम होगा, उसमें वो भी क्राइम के तौर पे लिया जाएगा। अब आप कहोगे ठीक है ये सब चीज़ें क्राइम होगा, फिर इसमें पनिशमेंट क्या दिया जाएगा अगर किसी ने क्राइम किया है तो? तो देखिए यहाँ पे पनिशमेंट क्या है, तो पनिशमेंट है कि मिनिमम, जैसे हमने बताया कि ये नॉन कंपाउंडेबल है, यानी कि तीन साल, मिनिमम तीन साल का सज़ा तो होगा ही होगा, और वो पाँच साल तक बढ़ाया जा सकता है अगर unfair means punishable with imprisonment for a term not less than three years, तीन साल से कम का सज़ा नहीं होगा।
ठीक है। और और फ़ाइन को देखें तो फ़ाइन दस लाख तक आपसे लिया जा सकता है, यानी कि पाँच लाख सात लाख भी लिया जा सकता है, लेकिन दस लाख तो मैक्सिमम दस लाख तक आपसे फ़ाइन लिया जा सकता है इसमें। वहीं पे एक पर्सन या ग्रुप, ग्रुप ऑफ पर्सन्स, पूरा ग्रुप मिलकर ऑर्गेनाइज क्राइम करता है, बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरीके से क्राइम करता है और इस ऑर्गेनाइज तरीके से बिल्कुल पूरा प्लान वगैरह बना के करता है, जिसमें कि जो एग्जामिनेशन अथॉरिटी भी शामिल होता है, सर्विस प्रोवाइडर भी उसमें शामिल है या दूसरे इंस्टीट्यूशन भी उसमें शामिल होकर सब मिली जुली तरीके से बिल्कुल ये चीटिंग करवाते हैं, कुछ गड़बड़ करवाते हैं एग्जामिनेशन में, तो उनको पनिशमेंट कम मिनिमम पाँच सालों का होगा, पाँच सालों की सज़ा होगी, जेल होगा पाँच सालों का, जो कि दस साल तक बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, उस वो वहाँ पे कोर्ट पे डिपेंड करेगा, वहाँ पे उसके क्राइम पे डिपेंड करेगा। फिर दस एक करोड़ तक, ठीक है, एक करोड़ तक का यहाँ पे, यानी एक करोड़ से आप कह सकते हैं कि कम इससे फ़ाइन नहीं लिया जाएगा। With a fine not less than एक करोड़, मिनिमम एक करोड़ फ़ाइन इनसे लिया जाएगा अगर पूरे तरीके से ही पूरा अथॉरिटी वगैरह सब मिल के उसमें कर रहा है तो। ठीक है, बात समझिएगा। हाँ, अगर इसी तरीके से कोई इंस्टीट्यूशंस वगैरह ये करा रहा है तो उनकी प्रॉपर्टी जब्त कर ली जाएगी और जो प्रोपोर्शनेट कॉस्ट होगा एग्जामिनेशन का, जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने में काफ़ी सारे पैसे खर्च होते हैं, तो वो जो पैसे खर्च हुए हैं और और वो एग्जामिनेशन में वो चीटिंग करवाया है, वो पैस उतना पैसे का भरपाई करा जाएगा उसकी प्रॉपर्टी को जब्त करके। ठीक है, तो बात ये चीज़ें समझिएगा। अब आप कहोगे प्योरली बताइए ना कि ऐसे कौन-कौन से गड़बड़ी हो सकती है एग्जामिनेशन में जिसके लिए जो अपराध आएगा और इस बिल, इस एक्ट के तहत ये क्राइम माना जाएगा। तो ये पंद्रह है बिल्कुल क्लियर और क्रिस्टल। किसी परीक्षा का क्वेश्चन पेपर या आंसर की लीक करना, क्वेश्चन पेपर या आंसर के लीक करने में किसी के साथ शामिल होना, सरकारी एजेंसी तय परीक्षा के मानकों का उल्लंघन करना, किसी एग्जाम कंप्यूटर सिस्टम या नेटवर्क से छेड़छाड़ करना, कैंडिडेट्स की सीट अरेंजमेंट, एग्जाम डेट या शिफ्ट में छेड़छाड़ करना, किसी एग्जामिनेशन अथॉरिटी को धमकाना या काम करने से रोकना, परीक्षा एग्जाम अथॉरिटी से जुड़ी नकली वेबसाइट बनाना या फिर नकली एडमिट कार्ड जारी करना या नकली एग्ज़ाम करना, ये पंद्रह ऐसे गड़बड़ियाँ हैं जिन्हें अपराध माना जाएगा, एक क्राइम माना जाएगा इस एक्ट के तहत। तो उम्मीद है ये Examination Bill 2024 आपको बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल हो, हो गया होगा और आपने अब ये बिल्कुल बना लिया होगा कि अब बिल्कुल पढ़ना लिखना है, बिल्कुल चोरी वगैरह नहीं करनी है, ठीक है।